नेक्स विक कौन सा स्टॉक है जो सबसे अच्छा प्रफम करेगा कौन से स्टॉक के इक्विटी केश फ्यूचर या ऑप्शन में आप ध्यान देंगे तो सबसे बड़ा प्रॉफिट आप बनाने वाले हैं दोस्तों मैं पंकर जेन ये चीज अभी आपको बताने वाला हूँ वीडियो को पूरा सुनना है ध्यान से सुनना है आखिर तक इसको शेर कीजिए लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों कुछ लिंक्स दे रखें नीचे मास्टर क्लास के लिए और साथ में ग्राफिक की वेबसाइट भी खुशकबरी की बात है आपक हैं तो इस हफते आपको बहुत बड़ा फायदा मिलेगा पी एस्यू बेंक सेक्टर का सबसे बड़ा स्टॉक कौन सा है बताइए आप गेस करके हाँ आप सही समझे एस बेंक का फिडिया लिमिटेड और बहुत दिनों से उसने अपने रिस्टेंस नहीं तोड़े थे अब तो उस रिस्टेंस को तोड़ने की तियारी में आपने देखा 531 का क्लोज आया है 538 या 541 का जो सालवर का हाई है उसको तोड़ने की तियारी है वो अपने 52 विक हाई से 1.5% हाडली इतना ही दूर है खो सकता है यहां से gap up खुल जाए अगले दिन जैसे working day में हम लोग यह होगी कि आप सामने से अगर शेयर खरीद रहे हैं तो हो सकता है पहले थोड़ा सा correction है जैसे मैं आपको हमेशा पताता हूं कि 915 तो 920 एक movement आ गया 540 के 545 तक चला गया उसके बाद में 925 से लेके 940 तक उसने 537-536 का level दिखा दिया तो कोई बड़ी position जैसे future में position बनानी तो मैं आप से कहूंगा 940 के बाद ही बनाना और एक तरीका क्या होगा day के high पे stop loss buying लगा के रखिए अगर day का high 541 के उपर है तो day के high पे stop loss buying लगा के रखिए और अभी अगर आपको लगता है कि 533-35 कहीं खुल गया है तो अगले हफते में जब भी 541 का level तूटता है वहां पे आप stop loss buying लगा के रख सकते हैं लेकिन अगर आप यह कहें सर मुझे तो option में काम करना है तो वो किसी किया जाएगा option में काम करने के लिए nearest out of money जब आप जाएंगे इसके option chain में देखेंगे सबसे जादा volume या OI कहां पे आपको दिख रहा है वो आपको देखना होगा तो आप को सबसे दिख रहा है nearest out of money 550 का call है वो सबसे जादा active हो सकता है आपने उसको अपनी market watch में लगा के रख लिया लेकिन position कब बनाएंगे आप option के साथ इस तरीके से खेल नहीं सकते तो position बनाने के लिए हम लोग ऐसा करेंगे कि 50 share या 100 share के stop loss buying हमने लगा के रखिये breakout पे मतलब 541 का trigger है 542 की buying price है महाँ पे आपने order लगा के रखा है ऐसा है अगर Tuesday को नहीं होता है तो Wednesday को repeat करेंगे Wednesday को नहीं होता है Thursday को repeat करेंगे लेकिन इस बात का खैल रखना कि कई बार लोग केते कि नहीं आज आपने बताया था सरी यह तो हुआ नहीं फिर हम भूल भाल गए अगले तीन से चार दिनों के अंदर एक ही बार में इतना profit वो आपको दे सकता है कि आपके हफते बर का ही target पूरा हो जाए तो हम हमेशा उतावलेपन की वज़े से मात खा जाते हैं कि हमको यह तो पता होता है कि कौन सा stock अपनी range तोड़ने वाला है, breakout कहां आने वाला है लेकिन destruction की वज़े से आस पास जो shore फिला हुआ है उसके वज़े से हमारे ध्यान बटक जाता है और हम जो चीज जानते हैं जिसका फाइदा हमको मिलना चीए उसको भी हम चुक जाते हैं तो आपने क्या किया कि जैसे ही 541 का level equity cash में तूटा और आपके 50 shares की buying हो गई उसके बाद में जरूरी नहीं कि 541 से वो सिदा ही 550-560 चला जाएगा 541 तोड़ के 543-44 हुआ फिर नीचे आया जैसे कल ICSA bank में हुआ था तो ICSA bank का all time height था 868 तो 868 उसने break किया 872 तक गया फिर वापस 68-67 तक आया और finally 876 का level भी दिखाया तो चीजें इस तरीके से काम करेगी मैं कहूंगा जब equity cash में एक बार breakout के बाद जब वो सांस ले SBI का call तो लगा के रखा होगा अब वो 550 के call में जैसे आपको नजर आया कि अभी 10 रुपे नजर आ रही है premium तो आप 8.5 की buying लगा के रख सकते हैं यह defensive buy है वो नीचे टी आ गया और आपको उस level पे मिल गया तो मज़ा आ जाएगा तो आप अजर आप